दोस्तो प्रोप्लम किसके जीवन में नहीं है, पैसे की परिशानी किसे नहीं है, अगर आप घर बैठे सोच रहें कि आप पैसा कमा सकते तो वो तो बहुत मुश्किल है, तो दोस्तो मैं चाहती हूँ आप घर से निकलिए, अच्छी नौकरी ढूंडिए और अच्छा पैसा क कमाईए, सबके जीवन में तकलीफ है, सबको पैसे की कमी है, मगर इस तकलीफ का सल्यूशन क्या है, चलो माना कि आपने नौकरी ढूंडी होगी, आपने कोशिश की होगी, मगर आपको अच्छी सैलरी वाला जौब मिला क्या, क्या आपकी सारी परिशानी खतम हो पाई, नह दोस्तो मैरिया चौदरी, फिर से हाजिरू आपके अपने कामवाली अकाडमी यूटूब चानल पे, आज मैं आपके लिए बहुत ही बढ़िया वेकेंसी लेकर क्या आई हूँ, जो की बेंगलॉर शहर में है, हाउजमेट की नौकरी है, 24 घंटे की, इसमें सैलरी आपको 16, 1000 से 20,000 तक मिलेगी, आपको घर का सारा काम करना है, अब सारे काम में आपका दिमाग ये होता है कि भाई सारा काम तो मैं नहीं कर पाऊंगी, सारा काम आप क्यों नहीं कर पाऊंगे, क्या मुश्किल है, सारे काम में जाडू, पोचा, बरतन घसना, बाकी के जो चोटे- कre करकी करना डस्टिंग करना किछोटी च्छोटी चीजे utlich को अपको बड़े ध्यान से बड़े बारिकी से करना होता है अगर किचन में किसी को हेल्ब चाहिए आपकी तो आपको help करना होता है जैसे कि भाजी काट दिया या फिर चावल चड़ाया हुआ है उस चावल को आपने देख लिया दूद गरम करने के लिए रख दिया या चाई बना दिया एक हाउसमेट का जो प्रोफाइल होता है वो कुछ इस तरीका होता है तो मेरी प्यारी बहनो बिल्कुल देर नहीं करो जल से जल इस नोकरी के लिए अपलाई कीजिए नीचे कमेंट कीजिए या दिये गए नंबर पर कॉल कीजिए बिल्कुल मथ सूचिए कि अगर आप घर से निकलेंगे तो आपके पडोसी क्या बोलेंगे आपके रिष्टेदार क्या एक सेकंड ना लगाईए सोचने पे और तुरंद का तुरंद कमेंट करके एपलाई कीजिए आप परिशानी में हो क्या आपको कोई पूछने आ रहा है क्या कोई आपको 10-20,000 रुपया दे रहा है नहीं क्या मतलब है घर बैठने का आपके बच्चे होंगे आपका परिवार होगा कैसे चलता होगा तो मेरी प्यारी बहनों, मेरे भाईयों मैं चाहती हूँ कि आपका फाइदा हो जल से जल आप कमेंट करें दिये गए नमबर पर कॉल करें आपको बिना पैसा भरे फ्री ओफ कॉस्ट आपको जॉब मिलेगी जिसमें आपको रहना खाना फ्री होगा साथी साथ आपको सालरी मिलेगी वो भी 18 से 20 हजार चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं भूलेगा जितने भी जरुरत मन्द है सारों को वीडियो आप शेर कीजिए जिससे की उनका फायदा हो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद